तो Hello guys, welcome back to my YouTube channel Rozentech. तो आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं three plug के बारे में। तो जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं कि ये three plug इस प्रकार से क्यों दिया हुआ रहता है plug. तो इलेक्ट्रिकल जो भी इक्विपमेंट रहता है उसमें तो शॉक से बचने के लिए इसमें अर्थ अर्थ का कनेक्शन किया हुआ रहता है। तो इस इलेक्ट्रॉनिक सर्किटों में इस three plug का क्या ज़रूरत है, प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप किए हुए पूरा देखिएगा ताकि अच्छी तरीके से समझ में आ सके आपको। तो गाइस सबसे पहले आपको बता दें कि जो ये three plug रहता है तो एक न्यूट्रल और एक फेज के लिए रहता है और ये तीसरा वाला जो रहता है इसमें अर्थ के लिए रहता है। इलेक्ट्रॉनिक्स जो भी कंपोनेंट जो भी इक्विपमेंट होते हैं उसमें ये अर्थिंग का जो फंडा रहता है फ्यूज से रिलेटेड रहता है। मतलब कि ये वाला जो अर्थिंग का जो कनेक्शन रहता है ये पूरे Circuit को प्रोटेक्ट करने के लिए वो दिया हुआ रहता है। में लगा कैपेसिटर फॉल्ट हो जाता है जिसके वजह से आगे Circuit को वो जाने नहीं देता है और इसके पहले ही फ्यूज जल जाता है। तो आपको हम बता दें, इसमें आप देख पा रहे हैं इसमें ये दो सेरामिक कैपेसिटर है। इस कैपेसिटर के बारे में पहले बताए थे, ये सेरामिक कैपेसिटर रहता है। इसका वर्क ये रहता है कि जैसे कि जब भी 450 वोल्ट से ज़्यादा इसमें वोल्टेज आए तो ये ऑटोमेटिकली ब्रेक हो जाता है। जो भी आगे फ्यूज लगा हुआ रहता है वो पहले ही जल जाता है। इस दो वायर रहता है, फेज और न्यूट्रल। फिर यहाँ पे एक फ्यूज लगा दिया जाता है, फ्यूज। इसके बाद जैसे कि ये एक सेरामिक कैपेसिटर है, दो लेग है इसका, ये 450 वोल्ट तक का ही है और फिर ये आगे Circuit के लिए जा रहा है। तो जैसे कि आपको बता दें कि जब भी इसमें 450 वोल्ट से अधिक आए, 500 वोल्ट, जब ही 500 वोल्टेज आता है इसका इधर से कनेक्शन ये करा देता है, यानी कि करंट इधर से इधर आने लगता है, यहाँ से शॉर्टेज करा देता है। ये ये शॉर्टेज कराने की वजह से पूरा करंट इधर आने लगता है, जिसके वजह से ये फ्यूज जल जाता है। फ्यूज जल जाता है तो इसके आगे 500 वोल्ट नहीं जाने दिया, यानी कि इधर का जो भी चीज़ लगा हुआ है, मेरा चार्जर या फिर कोई भी इलेक्ट्रिक या फिर कोई भी इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट लगा हुआ है तो वो बच जाता है। मेन इसका यही वर्क होता है इस कैपेसिटर का। इस कैपेसिटर के बारे में समझने के बाद अब हम समझेंगे कि इसका क्या भूमिका होता है इस प्रोटेक्शन को बचाने के लिए। तो ये वाला ये वाला जो भी सेरामिक कैपेसिटर रहता है, एक वायर इसमें से आता है और फिर एक यहाँ से और एक यहाँ से, के बाद में सेरामिक कैपेसिटर इस अर्थिंग से कनेक्ट रहता है। एक लेग इसका, एक लेग इसमें कनेक्ट रहता है और एक लेग इसमें कनेक्ट रहता है। फिर दूसरा वाला सेरामिक कैपेसिटर का एक लेग इसमें कनेक्ट रहता है और दूसरा वाला लेग इसमें कनेक्ट रहता है। तो ये सेरामिक कैपेसिटर तभी वर्क करेगा जब इसका वोल्टेज डिफरेंस इसमें मिलेगा। केवल इसमें इसमें वोल्टेज दे देने से इस पर कोई असर नहीं पड़ने वाला है। तो इसके वजह से अर्थ से ये कनेक्ट रहता है। जब तक इसमें अर्थ नहीं दिया जाएगा, अर्थ से नहीं कनेक्ट किया जाएगा और ये फेज न्यूट्रल से कनेक्ट रहेगा तो ये आपका सर्किट आगे का नहीं बचा पाएगा। यहाँ से जो भी सर्किट आगे की तरफ से जाएगा तो ये आगे नहीं बचा पाएगा, क्योंकि इसमें इसका वोल्टेज डिफरेंस जब तक रहेगा नहीं तब तक ये वोल्टेज को ये रहेगा कि कितना वोल्टेज आया है नहीं आया है, केवल एक लेग में आने के वजह से। तो इसलिए इसमें अर्थ अर्थ कनेक्ट करना बहुत ही ज़रूरी रहता है, तभी तभी इसका वोल्टेज डिफरेंस यहाँ पे 450 से अधिक इसको अब तक ये इस सर्किट से इस सर्किट में शॉर्टेज नहीं करा पाएगा। जब तक ये शॉर्टेज नहीं कराएगा तब इससे पहले जो भी फ्यूज लगा है वो फ्यूज जलेगा नहीं, तो जिसके वजह से मेरा आगे का जो भी बोर्ड रहता है वो जल जाएगा मेरा। तो मेन इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट में, इलेक्ट्रॉनिक्स इक्विपमेंट में यही फंक्शन होता है। जैसे कि हम आपको दिखा भी सकते हैं इसमें 830 और 831, यानी ये दोनों कैपेसिटर का यहाँ पे दिखा रहा है यहाँ से। तो आप देख सकते हैं ये दोनों का कनेक्शन एक लेग इसमें कनेक्ट है, देख सकते हैं ये अर्थिंग में है, ये अर्थ में जा रहा है, ये मेन इस इसमें कनेक्ट है ये वाला। देख सकते हैं दोनों का लेग एक एक फेज में कनेक्ट है और दूसरे वाले कैपेसिटर का न्यूट्रल में, तो इसमें फेज न्यूट्रल चेंज भी हो सकता है। तो और दूसरा वाला लेग आप देख सकते हैं इसके अर्थिंग में। जब तक इस अर्थ को अर्थ से कनेक्ट नहीं करेंगे तब तक इसके आगे का जो भी सर्किट रहता है वो प्रोटेक्ट नहीं हो पाएगा। तो इसी के वजह से इसमें अर्थिंग का फिनोमिना दिया हुआ रहता है कि इसमें जल्दी ये ख़राब नहीं होती है सर्किटें। मान लीजिए कि ये बल्ब है और एक यहाँ बल्ब है, ये यहाँ पे फेज में कनेक्ट कर दिए हैं और इसको भी फेज में कनेक्ट कर दिए हैं और दिन दोनों इस वायर को एक साथ कनेक्ट करके यहाँ पे जब न्यूट्रल जब तक हम कनेक्ट नहीं करेंगे या जब तक कनेक्ट नहीं करेंगे तब तक ये बल्ब जलेगा नहीं। तो सेम उसी प्रकार से है कि तो आई होप आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thank you for watching. और जो भी लोग अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के पास शेयर कर लीजिए।
तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में।